गाइस 22 जनवरी 2024 को Ayodhya में Ram mandir ka udhgathan हो चुका है और इसके लिए करीब 6000 लोगों को Invitation भेजा गया था, जिसमें बहुत से सेलिब्रिटी, साधु संत और बहुत से क्रिकेटर शामिल हैं। पर आज भी बहुत से लोगों को ये कंफ्यूजन है कि आखिर किन-किन Cricketers को Invitation भेजा गया था और इस video में भी हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि 22 जनवरी को किस-किस Cricketers को Invitation भेजा गया था। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से facty knowledge की वीडियोस पर स्वागत है। गाइस, भगवान राम के Pran pratishtha समारोह में आने के लिए भारतीय टीम के पूर्व दिग्गज सलामी बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर को आमंत्रण भेजा गया था। इनके अलावा भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली को भी आमंत्रण भेजा गया था और इंडिया टीम के पूर्व ओपनर और बीजेपी नेता गौतम गंभीर ने भी सोशल मीडिया के जरिए ये कंफर्म किया है कि वो भी 22 जनवरी को Ayodhya में रहेंगे। इसके साथ ही पूर्व भारतीय खिलाड़ी वेंकटेश प्रसाद को भी इस समारोह में आने का न्योता भेजा गया है। इस बात की जानकारी उन्होंने ट्विटर के माध्यम से दी है। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल में ये ट्वीट किया था। इसके साथ ही टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को 22 जनवरी को Ayodhya में होने वाले Ram lala की Pran pratishtha का आमंत्रण भेजा गया था और इनके साथ ही भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा को भी Ram lala के Pran pratishtha कार्यक्रम में शामिल होने का आमंत्रण पत्र दिया गया है। और इनके साथ ही मिथाली राज, रविचंद्रन अश्विन, कपिल देव, राहुल द्रविड़, रविंद्र जडेजा, सौरव गांगुली, सुनील गावस्कर, अनिल कुंबले और वीरेंद्र सहवाग को भी आमंत्रण भेजा गया था। गाइस, आपका इस बारे में क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही अमेजिंग Facts के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें।